नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Vodafone Idea limited के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जिस तरह से मार्केट में आज Vodafone Idea limited में गिरावट आई, इसके पीछे का मेन कारण क्या है और किस रिपोर्ट की वजह से, किस न्यूज़ की वजह से जो है Vodafone Idea limited में आज इतनी भारी बिकवाली हुई थी। तो बने रहिए Jk EduTech के साथ और वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम कवर करेंगे कि Vodafone Idea limited में आज की जो सबसे latest news है, जिसके कारण Vodafone Idea limited में गिरावट रहा। और इस वीडियो में ये भी डिस्कस करेंगे कि Vodafone Idea limited में फंड रेजिंग की जो प्लानिंग चल रही है, कितने रुपए का फंड जो है जुटाने की कोशिश की जा रही है और किनके द्वारा जुटाने की कोशिश की जा रही है। यानी कि एक अच्छी खबर है Vodafone Idea limited के लिए और एक बुरी खबर है। तो आप अच्छी खबर को भी देखिए, बुरी खबर को भी देखिए, क्योंकि दो को, दोनों को देखना जरूरी है। लेकिन प्लीज़ आप मार्केट में चल रही अफवाहों से दूर रहें, क्योंकि आपने आज यस बैंक लिमिटेड को देख लिया कि जिस तरह से मार्केट में अफवाहें फैलाई जा रही थी कि यस बैंक लिमिटेड का शेयर छः रुपये पर आ जाएगा, ग्यारह रुपये पे आ जाएगा, लेकिन आज हुआ क्या, आज उसका उल्टा हुआ और आज यस बैंक लिमिटेड में अपर सर्किट लगा, वो भी पाँच परसेंट का। तो ऐसा ही Vodafone Idea limited में में भी चल रहा है और Vodafone Idea limited में भी दोस्तों मार्केट को लेकर काफ़ी ज़्यादा निगेटिविटी फैलाई जा रही है, ताकि जो हमारे रिटेल निवेशक हैं वो अपना पैसा यहाँ से लॉस में निकल जाएं और घाटे में अपने सौदे को यहाँ पर बेच के निकल जाएं, ताकि जो बड़ा ऑपरेटर है फिर यहाँ से अपना दाव खेले। क्योंकि मार्केट में कंटिन्यू जो है गिरावट बनी हुई है और मार्केट पिछले छः दिनों से लगातार गिर रहा है। और इस बीच जो आज सुबह रिपोर्ट आई है दोस्तों, इसी के कारण जो है Vodafone Idea limited में बिकवाली हुई। तो कौन सी रिपोर्ट है दोस्तों? ट्राई यानी कि telecom regulatory authority of India ने अपना डाटा पेश किया है, जिसमें बताया है कि Vodafone Idea limited ने अपने जो सब्सक्रिप्शन थे काफ़ी मात्रा में इनके जो सब्सक्राइबर थे, यानी कि जो Vodafone Idea limited के क्लाइंट थे, जो सिम यूज कर रहे थे Vodafone Idea limited network का, वो गंवाया है। और तैंतालीस लाख सत्तर हज़ार लोगों ने भारती एयरटेल को ज्वाइन किया है नवंबर महीने में। जी हाँ दोस्तों, भारती एयरटेल, रिलायंस जियो और Vodafone Idea limited India की तीन ऐसी टेलीकम्युनिकेशन कंपनियां हैं मेजर, जिसमें से भारती एयरटेल को जो है इतनी ज़्यादा सफलता मिली है, यानी कि नवंबर में इसके जो यूजर्स हैं, नए यूजर्स ज्वाइन हुए हैं। वहीं Vodafone Idea limited ने अपने कस्टमर बेस को लॉस किया है, यानी कि जो इसके एग्जिस्टिंग कस्टमर थे वो जो है यहाँ से गायब हो गए हैं। और अट्ठाईस लाख नब्बे हज़ार सब्सक्राइबर ने जो है Vodafone Idea limited को छोड़ा है, लॉस्ट, यानी Vodafone Idea limited ने अट्ठाईस लाख नब्बे हज़ार अपने पहले से जो इसके यूजर थे उसको जो है यहाँ पर गंवाता हुआ नजर आया। तो ट्राई यानी कि telecom regulatory authority of India की इस न्यूज़ से जो है आज मार्केट में बिकवाली का दौर शुरू हो गया और Vodafone Idea लिमिटेड में आज तो हद हो गई और Vodafone Idea लिमिटेड में लगातार बिकवाली, पूरा दिन जो है बिकवाली का दौर रहा। कल मार्केट में जिस तरह से गिरावट आई थी उसके बाद आज उम्मीद जताई जा रही थी सबको कि Vodafone Idea लिमिटेड में आज दो से तीन परसेंट का ग्रोथ देखने को मिलेगा, लेकिन इसका उल्टा हुआ। और क्योंकि टेली कम्युनिकेशन सेक्टर में जिस तरह से नए नए यूजर्स ज्वाइन हो रहे हैं टेलीकॉम कंपनियों के पास, तो ऐसे में यदि ट्राई की ये रिपोर्ट आई और ऐसे में यदि Vodafone Idea लिमिटेड के कस्टमर बेस टूटेगा तो जाहिर सी बात है कि उस स्टॉक में जो है गिरावट बनी रहेगी। तो आज जो गिरावट थी वो इसी रिपोर्ट की थी, इसी रिपोर्ट के कारण जो है Vodafone Idea लिमिटेड में गिरावट आई। अब आगे की रणनीति हमारी क्या होनी चाहिए कि क्या Vodafone Idea लिमिटेड को होल्ड करना चाहिए, बाय करना चाहिए या सेल करके निकल जाना चाहिए, पूरा एनालाइज करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को आप पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। यदि आप वीडियो को स्किप करके चले जाएंगे तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। और जो Vodafone Idea लिमिटेड को गिराने की जो साजिश चल रही है, जो बड़े-बड़े ऑपरेटर्स होते हैं वो आपके हाथों से माल छीनने की यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं। और यदि आप लोगों ने ध्यान नहीं दिया और आप लोग अफवाहों के बेसिस पे, यदि आप मार्केट में चल रही अफवाहों के डर से Vodafone Idea लिमिटेड को सेल करके यहाँ से जाएंगे तो जिस उद्देश्य के साथ आपने यहाँ पर आया था, आए थे पैसे कमाने के लिए, इसका उल्टा होगा कि जो भी आपकी जमा पूंजी है वो चली जाएगी। दूसरी जो सबसे बड़ी चीज़ है कि Birla will invest 2.4 billion dollar. जी हाँ दोस्तों, आदित्य बिरला की ये कंपनी है Vodafone Idea लिमिटेड, और Vodafone Idea लिमिटेड में आदित्य बिरला जो है two point four, two point four billion dollar का यहाँ पर निवेश करने जा रहा है। और उम्मीद जताई जा रही है कि यहाँ से Vodafone Idea लिमिटेड में अभी से आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि आदित्य बिरला की कंपनी है और आदित्य बिरला जो है 2.4 बिलियन डॉलर का निवेश करने से इसमें एक नई ताकत मिलेगी। क्योंकि जब किसी भी कंपनी के स्टॉक होल्डर या जो उसके प्रमोटर्स होते हैं, जो उसके मालिक होते हैं, वो जब उस कंपनी में निवेश करते हैं तो उसमें कुछ उसकी तेज़ी की जो रफ्तार होती है कुछ अलग होती है। जितने भी बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, चाहे आप रिलायंस को देख लें या आप H D F C bank को देख लें, यदि उनमें तेज़ी आई है तो उनमें फंड रेज भी ज़्यादा हुआ है। आज आज दोस्तों आठ सौ रुपये से लेकर चौबीस सौ रुपये का लेवल रिलायंस जियो रिलायंस ने तय किया, तो उसका मेन कारण था उसमें बाहर से आए हुए फंड इन्वेस्टमेंट को लेकर। इकोनॉमिक सर्वे की एक रिपोर्ट आई है जिसमें बताया जा रहा है कि यदि इसके जो चेयरमैन हैं यदि बिरला इसमें इन्वेस्ट करते हैं Vodafone Idea लिमिटेड में, तो इसका वी शेप या एक्स शेप या जेड शेप आपको देखने को मिलेगा, यानी यहाँ से रिकवरी की जो ग्रोथ है वो काफ़ी फास्ट होगी। और इस कंडीशन में आप जो यहाँ पर आ, अपना स्टॉक सेल करके सस्ते में निकलेंगे तो आपको यहाँ पर सिर्फ नुकसान ही देखने को मिलेगा, किसी भी तरीके का कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो प्लीज़ आप जो है पेशेंस के साथ Vodafone Idea लिमिटेड को होल्ड कीजिए, क्योंकि अब तक जितने भी रिकॉर्ड और डेटा हैं, सारे डेटा, सारे रिकॉर्ड और सारे न्यूज यस बैंक लिमिटेड के सॉरी Vodafone Idea लिमिटेड के खिलाफ हैं। और यदि आप डेटा पर इस समय एनालाइज करेंगे तो आप देखेंगे कि आ, सेलिंग ऑर्डर में एनएससी पर जाएं, वहां पर चेक करें तो सेल ऑर्डर में ग्यारह रुपये बीस पैसे के भाव पे तीस लाख इक्यासी हज़ार छब्बीस की क्वांटिटी में सेलिंग ऑर्डर पड़ा हुआ है, यानी ये इंडिकेट कर रहा है कि Vodafone Idea लिमिटेड में गिरावट बनी रह सकती है। और जिस तरह से आप कैंडल देखिए, जिस तरह से जो आज कैंडल परफॉर्म हुआ है Vodafone Idea लिमिटेड के चार्ट में, ये भी इंडिकेट कर रहा है कि गिरावट यहाँ से थोड़ा सा और हो सकती है। लेकिन इस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए? क्या आपको यहाँ से निकल जाना चाहिए इस डर से कि ट्राई ने रिपोर्ट पेश किया है कि Vodafone Idea लिमिटेड ने तकरीबन 24 लाख कस्टमर्स अपने गंवा दिए? क्या Vodafone Idea लिमिटेड बंद हो जाएगी? ऐसा बिल्कुल नहीं। एक रिपोर्ट आने से कोई कंपनी ना तो बंद होती है और ना तो कंपनी बिल्कुल जीरो से हीरो हो जाती है। आपको याद होना है, मार्केट है दोस्तों, स्टॉक मार्केट से पैसा कमाना इतना आसान नहीं है। स्टॉक मार्केट से पैसा कमाना उतना ही कठिन है जितना कि ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतना। जी हाँ दोस्तों, यदि आप ओलंपिक देखते होंगे, ओलंपिक खेल होता है जिसमें जो प्रतिभागी होते हैं वो विश्व विजयी होते हैं, यानी वो सभी देशों को हराकर वो मेडल जीतते हैं। तो स्टॉक मार्केट भी ऐसा ही काम है, ये बहुत टफ काम है दोस्तों। इसमें रातों रात डेटा बदल जाता है, रातों रात यहाँ पर चीज़ें जो है गायब हो जाती हैं। तो आप इन चीज़ों पर मत फोकस कीजिए, सिर्फ अपने स्टॉक पे फोकस कीजिए। बात करें आज के ट्रेडिंग सेशन में तो पाँच पैसे का गैप अप ओपनिंग हुआ, ग्यारह रुपये अस्सी पैसे से ओपन हुआ, बारह रुपये का इसने आज अपने डे का हाई बनाया, दस रुपये पंचानवे पैसे लो रहा और ग्यारह रुपये बीस पैसे पे Vodafone Idea लिमिटेड ने आज अपनी क्लोजिंग दी। आज की डेट में अट्ठाईस करोड़ छियानवे लाख बहत्तर हज़ार सात सौ उन्यासी की क्वांटिटी में एनएससी यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर Vodafone Idea लिमिटेड में शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिनमें से आठ करोड़ पचास लाख अट्ठारह हज़ार आठ सौ तीस की क्वांटिटी में Vodafone Idea लिमिटेड में शेयरों की डिलीवरी उठाई गई है। तकरीबन उनतीस दशमलव पैंतीस परसेंट के करीब में यहाँ पर Vodafone Idea लिमिटेड में स्टॉक की डिलीवरी उठाई गई है, जो कि काफ़ी कम है। और लोग इसलिए कम है क्योंकि वॉल्यूम भी कम हुआ है, डिलीवरी भी कम उठाई गई है और लोग इस चीज़ से ज़्यादा आहत हैं, लोग ज़्यादा परेशान हैं कि अरे यार ये तो ट्राई की रिपोर्ट आ गई, हम तो फंस गए भाई Vodafone Idea लिमिटेड में बारह रुपये पे खरीद के, बहुत बड़ी गलती कर दी, हमें इसे बेच के निकल जाना चाहिए, हो सकता है कि आठ रुपये पे आ जाए। और यहीं से खेल होता है शुरू। जैसे ही आप किसी स्टॉक को नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि यदि ये आपके साथ घटना हुई है तो प्लीज़ बताएं, मुझे अपार खुशी होगी। क्या अभी आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि कभी किसी स्टॉक में आपने पैसे को निवेश किया और अचानक से आपका पोर्टफोलियो पाँच परसेंट दस परसेंट माइनस में चला गया, वो स्टॉक दस परसेंट पाँच परसेंट माइनस में चला गया और उसके बाद जैसे ही उसे आप सेल करते हैं वो बढ़ने लगता है? यदि ऐसा हुआ है तो नीचे कमेंट में कमेंट कीजिए। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों के साथ अधिकतर ऐसा हुआ होगा कि जैसे ही किसी स्टॉक को आप सेल करते हैं वो बढ़ने लगता है और जैसे ही किसी स्टॉक को आप बाई करते हैं वो घटने लगता है। यही स्टॉक मार्केट है दोस्तों। लोग कहते हैं कि मेरे मोबाइल में, मेरे टर्मिनल में कोई कैमरा लगा हुआ है, लोग आ, कोई देख रहा है, लेकिन ऐसा बिल्कुल कुछ नहीं है। ये आपका एक भ्रम है। स्टॉक मार्केट एक बहुत बड़ा जाल है दोस्तों, इसमें पैसा कमाना बहुत कठिन है। पैसा वही कमाएगा जो लंबा टिकेगा। ये एक टेस्ट क्रिकेट है, इसमें पिच पर जितने देर तक आप रहेंगे उतना ज़्यादा आप प्रॉफिट कमाएंगे। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि हमारा उत्साह बढ़ता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।